दोस्तों, आज का ये वीडियो होने वाला है horn repair के ऊपर। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, मेरे पास यहाँ पर एक हॉर्न है, ये Minda का हॉर्न है और इसमें देख सकते हैं ये अभी भी इसकी जो सेटिंग है इसमें ग्लू लगा है, मतलब इसको कभी भी छेड़ा नहीं गया है। तो ये हॉर्न क्या है, ऑटोमेटिकली ये इसने जो है बजना बंद कर दिया है। तो मेरे पास यहाँ पर एक ट्वेल्व वोल्ट की बैटरी है, लिथियम आयन बैटरी है ट्वेल्व वोल्ट की, जो मैं अपनी साइकिल में यूज़ करता हूँ। तो मैं भी इसको इस पर लगाता हूँ। इसमें पॉजिटिव नेगेटिव कुछ होता है नहीं है, तो हम किसी भी टर्मिनल पे लगा लेते हैं। तो आप देख सकते हैं ये बिल्कुल भी इसमें जो है ये बज नहीं रहा है, बिल्कुल भी इसमें साउंड नहीं आ रही है। तो अभी हम इसके सेटिंग को एडजस्ट करने की कोशिश करते हैं और देखते हैं ये हॉर्न जो है ब्लो करता है नहीं करता है। तो आपको बहुत, आप में से बहुत लोगों को पता होगा ऐसा करने से एक्चुअली हॉर्न ठीक हो जाते हैं बहुत बार। जिन लोगों को नहीं पता है वो लोग इस video को देख सकते हैं और जिनको पता है वो स्किप कर सकते हैं। तो ये एडजस्टिंग स्क्रू रहता है, दरअसल ये कॉन्टैक्ट पॉइंट पे जो है थोड़ा सा प्रेशर डालता है, तो कई बार ये लूज़ हो जाता है, तो इस कारण से हॉर्न जो है हमारा बजना बंद हो जाता है। तो इसको पहले ग्लू निकाल लेते हैं हम अच्छे प्रकार से। तो मैं इसको बिहाइंड द कैमरा कर लेता हूँ, ये अभी अच्छे प्रकार से निकल नहीं पा रहा है। तो अभी जो यहाँ पर ग्लू लगा था वो मैंने हटा लिया है और साथ ही आप जैसे मैंने इसको बैटरी के साथ भी कनेक्ट कर दिया है, तो मैं आप इस ईजिली इस स्क्रू को टर्न कर सकता हूँ और टर्न करके देखता हूँ कि ये क्या पता बच जाए। अगर ये नहीं बचता है तो फिर इसको स्क्रैप ही करना पड़ेगा और इसमें कुछ हो नहीं सकता क्योंकि ये पूरा शील्ड रहता है, इसको खोलने का कोई है नहीं। तो टर्न करके देखता हूँ। हाँ, थोड़ा थोड़ा साउंड तो आ रही है, आप सुन सकते हैं। तो दोस्तों मैंने अभी इस हॉर्न को प्रॉपरली सेट कर दिया है, तो थोड़ा सा टाइम लग गया था सेट करने में इसको। तो इस प्रकार से आप इसकी साउंड देख सकते हैं आप। सॉरी, ये थोड़ा कनेक्टर लूज़ हो जाता है। तो अभी प्रॉपरली जो है बज रहा है। पहले आपने सुना होगा कि बिल्कुल भी ये ब्लो नहीं हो रहा था, अब अच्छी प्रकार से साउंड दे रहा है। इस प्रकार से यदि आपके पास भी कोई सील्ड हॉर्न है जो कि रिपीटेड होता है तो उसको आप रिपेयर कर सकते हैं। और बहुत बार क्या होता है कि इस हॉर्न, ये जो स्क्रू होता है एडजस्टिंग स्क्रू, उसको एडजस्ट करने की ज़रूरत पड़ती है बस, और उसमें रिपेयर हो जाता है। यदि आपका इससे रिपेयर नहीं होता है तो फिर तो इसको रिपेयर करने का कुछ फ़ायदा नहीं है, क्योंकि फिर इसके जो है ये <coughs> रिपेयर होने में इसके जो अंदर की कॉइल होती है बहुत बार उसके डैमेज होने के चांसेस रहते हैं, तो उसमें फिर इसको रिपेयर करने का कुछ फ़ायदा नहीं है। पूरा खोल के रिपेयर करो, उतने में आप नया हॉर्न परचेज़ कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप इस एडजस्टिंग स्क्रू को एडजस्ट करके इस हॉर्न को रिपेयर कर सकते हैं।